हेलो स्टूडेंट्स, आज फिर से एक बार स्वागत है आप लोग का आपके अपने Me and Math चैनल पे। और आज हम लोग चैम्प्स टू ग्रुप के लिए एज ए शेड्यूल एक वीडियो लेके आए हैं रीजनिंग का, जिसका टॉपिक का नाम है एनालॉजी। क्या होता है एनालॉजी, तो इसको जानने के लिए चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। एनालॉजी क्या होता है? तो एनालॉजी का मतलब है कि दो आपको फिगर दिए होंगे और उनके बीच में कोई रिलेशन होगा, या कोई नंबर दिया होगा, या तो कोई टर्म दिया होगा, या कोई अल्फाबेट दिया होगा, मतलब कुछ भी दो चीजें दी होंगी और उनके बीच में कोई रिलेशन होगा। उस रिलेशन को देख के आपको दो और फिगर होंगे जिसमें कि एक मिसिंग होगा, उसमें रिलेशन स्टैब्लिश करना होगा। नहीं समझ आया? चलो देखते हैं। जैसे ये ट्रायंगल दिया है ऐसे, ये रिलेशन का sign equal to this equal to question mark. तो यहां पे हमको बताना है, जैसे अगर मैं यहां पे लिख दूं कि वन is to three, तो ये इक्वल टू का साइन इसमें दिख रहा है ऐसा, तो क्या होगा कि, उम, फोर is to. अब देखो यहां पे एक रिलेशन हम लोग निकाल सकते हैं कि वन और थ्री में कितने का डिफरेंस है, बीच में टू का गैप है, है ना, मतलब वन टू थ्री होता है तो टू गैप है। यहां पे क्या होगा, फोर फाइव छोड़ के यहां पे क्या आना चाहिए, यहां पे आना चाहिए सिक्स। तो ये एक रिलेशन हम लोग को देख के ऐसा पता चलेगा। बात समझ आ गई? आगे बढ़े, क्वेश्चन करें तब और ज्यादा समझ आएगा। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक एनालॉजी। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है इस तरीके से कि O is to S is equal to T is to क्या, तो इसमें क्या रिलेशन हो सकता है? तो क्या इसमें यह रिलेशन हो सकता है ओ, ओ के बाद में क्या आ रहा है एस, यानी कि पी और क्यू दो छूट रहे हैं यहाँ पे, पी और क्यू, यहाँ पे क्या छूटेंगे, यू और वी छूट के डब्ल्यू आ जाना चाहिए, लेकिन डब्ल्यू तो ऑप्शन में है नहीं, इसका मतलब ये वाला काम नहीं कर रहा है अपना, तो इसको फिर हटा देते हैं। तो फिर क्या काम कर रहा है, देखो क्या काम कर रहा है यहां पे। ये दोनों कैसे कर्व्ड लाइन से मिलके बने हैं, कर्व्ड लाइन से, कर्व मैंने बताया था कि जो स्ट्रेट ना हो वो कर्व, यानी ये, ये, ये सारे कर्व हैं। तो ये देखो ये ओ और ये एस दोनों कर्व्ड लाइन से मिलके बने हैं, तो यानी कि दोनों की जो ज्योमेट्री है वो सेम है। तो यहाँ पे जो टी है वो कैसी लाइन से मिलकर बना है? करेक्ट, स्ट्रेट लाइन से। तो इन सब में स्ट्रेट लाइन वाला कौन है? देखो ये भी कर्व्ड से मिलकर बना है, ये भी कर्व्ड से, ये भी कर्व्ड से, केवल ये स्ट्रेट लाइन। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? एल। बात समझ आई? रिलेशन, रिलेशन निकालना समझ आया आपको? चलो आगे देखते हैं। Next question, there is a certain relationship between the pair of figures given on either side of this. Identify the relationship of given pair and find the missing term. देखो इसके और इसके बीच में एक रिलेशन है, फिर आपको यहां पे बताना है क्या आएगा। चलो तो देखते हैं कैसे। अब देखो इस क्यूब में अगर जितने भी जो क्यूब के फेस दिख रहे हैं, मतलब डाइस के, इस डाइस के जितने भी फेस दिख रहे हैं उस फेस के डॉट्स को हम लोग ऐड करें अगर, तो थ्री और थ्री सिक्स और टू एट और वन नाइन, नाइन है। इधर देखें फाइव एंड फोर नाइन, अच्छा इधर देखें थ्री और फोर सेवन और टू नाइन, यानी कि जो डाइस है उसके जो फेस पे जो फेस दिख रहे हैं उसके फेस पे जो क्यू, डॉट्स हैं उन डॉट्स का जो सम है वो नाइन है। तो यहाँ पे भी कोई एक ऐसा क्यूब आएगा, एक ऐसा डाइस आएगा जिसके फेस पे जो डॉट्स हैं उनका सम नाइन हो। तो देखो जरा, four three seven two nine, four three seven one eight, five two seven three ten और सिक्स और, और सिक्स और, और थ्री नाइन और टू इलेवन, यानी कि ये वाला है फोर और थ्री सेवन और टू नाइन। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? ए। बात समझ आई है ना मजेदार? मतलब आपको एक रिलेशन देखना है, मतलब आपको इन दोनों के बीच में रिलेशन देख के फिर नेक्स्ट रिलेशन का पता लगाना है, एक बिल्कुल डिटेक्टिव की तरह। आगे बढ़े, आपको डिटेक्टिव बनना अच्छा लगता है, बहुत मजा आती है ना स्पाई बनने में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, तो जरा सोचो सोचो सोचो, आप भी कुछ ट्राई करो और वीडियो को पॉज करके ट्राई करने के बाद आप रिप्ले करके मेरे साथ आंसर मैच करो। तो देखो इसमें क्या है, फर्स्ट और सेकंड में रिलेशन है, थर्ड एंड फोर्थ में रिलेशन बताना है। तो देखो क्या रिलेशन हो सकता है, क्या रिलेशन हो सकता है। तो देखो क्या रिलेशन हो सकता है, इसमें कितने साइन है, कितने साइन है, वन टू थ्री फोर फाइव, यहां कितने हैं, वन टू थ्री फोर। अच्छा तो इसका मतलब क्या है कि एक साइन कम हो गया, को, कौन सा कम हुआ है उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन एक साइन कम हो गया। यहां फाइव थे, यहां फोर रह गए। अच्छा यहां काउंट करें one two three four five six, तो यहां पे कितने रह जाएंगे, फाइव। तो इनमें से देखो काउंट करके किसमें फाइव हैं, तो वन टू थ्री फोर फाइव पहला ही मिल गया हमको, तो आंसर हो गया क्या, ये। तो ये वाला आएगा यहां पे। बात समझ आ गई, बात समझ आ गई, बात समझ आ गई। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा सोचो और फिर इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करो। क्या दिख रहा है? पहली चीज जो ये है वही शेप ये है, तो इसका मतलब ये जो है वहां यहां पे भी यही शेप आएगी, सर्कल है तो सर्कल आएगा, तो चारों सर्कल है, कंफ्यूज्ड। अब देखो यहां पे स्काई ब्लू कलर है और यहां स्काई ब्लू कलर अंदर चला गया और अंदर वाला कलर बाहर आ गया, यानी जो आउटर कलर है वो इनर कलर बन गया और जो हमारा इनर कलर है वो आउटर कलर बन गया। ठीक, इसमें भी ये काम करना है, इनर कलर आउटर कलर बनेगा, यानी येलो बाहर येलो होगा और जो आउटर कलर है वो इनर कलर बनेगा, अंदर स्काई ब्लू होगा, तो बाहर येलो होगा तो एक ये और एक ये दो हैं, और बा, बाहर येलो हो गया और अंदर स्काई ब्लू होगा, तो इसमें तो है नहीं तो व्हाइट हो गया, तो हमारा आंसर हो गया ये। बात समझ आई? देखो स्काई ब्लू बाहर है, आउटर तो इनर हो गया, और येलो इनर है तो वो आउटर हो गया। बीच में जो ये व्हाइट बेल्ट है, ये व्हाइट बेल्ट ऐसे ही रही क्योंकि इस फिगर में भी तो व्हाइट बेल्ट ऐसी थी। समझ आया? इस तरीके से आपको देखना है कि क्या रिलेशन है इनमें, और वो रिलेशन जब आप पहचान जाएंगे तो क्वेश्चन करने में मजा आएगा, यूं चुटकियों में क्वेश्चन हो जाएंगे। आगे बढ़े, आप अपनी क्लास में ये सब तरीके से आप अपनी क्लास में एकदम अलग अलग दिखने वाले हो। आपका जो मेंटल लेवल होगा वो एकदम अलग होगा, आपका जो ब्रेन होगा वो अलग तरीके से चलने लगेगा। अच्छा, अब ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में हमको बताना है कि इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे इन चारों में से कौन सा फिगर आएगा। सोचो, थोड़ा सा बारीकी से सोचो, थोड़ा सा माइन्यूटली सोचो और उसके बाद इस क्वेश्चन को करो। क्या क्या हो सकता है? देखो कलर वाइज तो नहीं हो सकता क्योंकि सारे कलर तो सेम ही है। अच्छा, शेप वाइज हो सकता है क्योंकि शेप में यहां पर डिफरेंस दिख रहा है। तो शेप देखें एक बार, देखो ये ट्रायंगल है और ये स्क्वायर है। इधर वाले में क्या हो गया, ये स्क्वायर और ये ट्रायंगल, यानी जो हमारा ये वाला जो बॉक्स है ये तो सब में है, ये वाला बॉक्स तो सब में है, है ना, तो इस बॉक्स को हम लोग काउंट नहीं करेंगे कुछ। तो जो हमारा आउटर फिगर था वो इनर फिगर बन गया और जो हमारा इनर फिगर था वो हमारा आउटर फिगर बन गया। तो इनर आउटर आपस में इंटरचेंज हो गए, तो यहां भी तो यही होगा। अब देखो यहां पे ये वाला है, यानी कि ये जो अंदर है वो बाहर होगा, यानी ये यहां पे ऐसे होगा, ठीक है, और जो बाहर है वो अंदर होगा, यानी कि हेक्सागन अंदर होगा। तो अब इनमें से कौन सा ऑप्शन है? देखो ये पेंटागन वाला तो मतलब फाइव साइड वाला तो ये भी है, ये भी है, लेकिन अंदर क्या है, ये होना चाहिए, तो ऑप्शन is this. सही है, डन, मजा आ रहा है। आप लोग वीडियो के कमेंट में जरूर कुछ ना कुछ बोल दिया करिए, जिससे मुझे मालूम पड़े कि सही आ रहा है समझ कि नहीं आ रहा है। ठीक है, आगे बढ़े, आगे देखो, अब देखो इसमें और इसमें कोई रिलेशन है तो इसका नेक्स्ट रिलेशनशिप क्या होगा। देखो यहां पे केवल ये वाला पोर्शन आ गया है, लेकिन कलर इन्वर्टेड हो गए हैं, यानी कि जो ऊपर वाला पार्ट कलर था वो व्हाइट हो गया है और जो नीचे वाला कलर था वो ब्लू हो गया है। ठीक, इसमें भी क्या आएगा, इसमें भी क्या आएगा आप बताओ। देखो अब इसमें तो दोनों ही कलर जो है वो भरे हुए हैं, दोनों ही कलर जो है वो भरे हुए हैं। जब दोनों ही कलर भरे हुए हैं तो दोनों क्या हो जाएंगे, दोनों हो जाएंगे खाली। समझ आया? दोनों कलर क्या हो जाएंगे, खाली। क्यों? क्योंकि इन्वर्टेड होंगे तो ये भी यहां आएगा और ये भी यहां आएगा। अच्छा, तो खाली हो जाएंगे। अच्छा, अब आप सोचेंगे कि ये यहां आएगा और ये यहां जाएगा तो कैसे होगा? मतलब यहां पे देखो ये भरा था तो खाली हो गया, ये खाली था तो भरा हो गया। अब लेकिन क्या होगा इसमें, तो बात समझ आई ना आपको कि ये वाला ऑप्शन हमारा हो जाएगा। बात समझ आ गई? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आया अल्फाबेट वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो अब देखो जरा इसमें क्या रिलेशन हो सकता है। तो पहले हम लोग इसमें रिलेशन निकालें, ए डी ई और एफ जी जे। तो देखो क्या रिलेशन दिख रहा है आपको, कोई रिलेशन आपको दिख रहा है? कोई रिलेशन दिख रहा है? कोई रिलेशन दिख रहा है? फटाफट वीडियो को पॉज करके आप ट्राई करो और then उसके बाद रिप्ले करके मेरे से साथ मैच करिए आंसर को। देखो यहां कितने का डिफरेंस दिख रहा है, बी और सी का, यहां पे तुरंत बाद आ गया है, ठीक है। चलो अच्छा, और यहां पे क्या दिख रहा है, एफ के बाद तुरंत आ गया है।
और यहाँ एच और आई का दिख रहा है, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज देखो, हमको जो रिलेशन बताना होता है वो रिलेशन इसमें और इसमें बताना होता है, ना कि इनमें इनमें। तो पहले इसका इसका देखते हैं हम लोग कि क्या करेंगे। देखो पहले तो ये देखो कि ई के बाद एफ आता है ना, तो एफ आया है, तो यहां पे क्या है, के एन ओ, तो यहां पे के ओ के बाद क्या आता है, पी, तो पी आएगा, तो पी आ गया। अब देखो पी वाले दो हैं, एक दो। अब देखो क्या आएगा, यहां पे एफ के बाद तुरंत जी आया है, तो पी के बाद तुरंत क्या आता है, क्यू, तो क्यू आ गया। उसके बाद यहां पे क्या छूटा है, एच आई, दो लेटर छूट गए हैं, तो यहां भी दो लेटर छूटेंगे, आर एस टी आएगा, तो टी किसमें है, ये पी क्यू टी, तो ऑप्शन ये आ गया। बात समझ आ गई। फिर से एक बार रिलेशन देखें हम लोग, फिर से एक बार समझो और नहीं समझ आ रहा तो, कि ये जो लिखा है A D E is to F G J, हमको इधर वाला निकालना है ना, तो ई के बाद क्या है, एफ, तो यहां पे क्या लिखा है, के एन ओ, तो के, तो ओ के बाद तुरंत क्या आता है, पी। अब देखो एफ के तुरंत बाद जी आया है, तो पी के तुरंत बाद क्या आएगा, क्यू। और जी और आई के बीच में कितने का डिफरेंस है, एच और आई, तो यहां पे दो का डिफरेंस यानी आर और एस छोड़ के टी, तो क्या आ गया, पी क्यू टी, तो ऑप्शन is B correct. समझ आया? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ये। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, five thirty six twenty five, five thirty six twenty five, यहां क्या आएगा, देखो फाइव के आगे अगर एक बढ़े तो क्या आता है, फाइव के आगे सिक्स, और सिक्स इंटू सिक्स करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स आ गया। तो यहां भी तो यही करेंगे, ट्वेंटी फाइव के आगे क्या आएगा, ट्वेंटी सिक्स, और अगर twenty six into twenty six करेंगे तो कितना आएगा, आप लोग मल्टीप्लाई करके देखिएगा कि कितना आएगा, लेकिन हमें पहले से पता है कि ट्वेंटी सिक्स इंटू ट्वेंटी सिक्स यानी होता है सिक्स सेवेंटी सिक्स, तो ऑप्शन इज दिस. ठीक है, ठीक है, आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में ये शेप्ड बेस। जैसे ये जो थोड़ा आप आइडिया लगा सकते हैं, ये जो हमारे पास क्यूब है, मतलब इस स्क्वायर से मिलके क्यूब बना है, है ना, इस स्क्वायर से मिलके क्यूब बना है, ये से रिलेटेड दिख रहा है। ऐसे ही ये जो हमारे पास सिलेंडर है, सिलेंडर किससे मिलके बना है, सिलेंडर बना है ये देखो सर्कल से, तो ऑप्शन क्या हो गया ये, तो इसके बीच में रिलेशन क्या हो गया, सर्कल का।
बात समझ आ रही है? देखो, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा चीज़ें आपके दिमाग में आएंगी। और प्रैक्टिस पे ही, मैंने बताया था ना लास्ट वीडियो में कि प्रैक्टिस से ही आपको वो मेथड आएंगे जिससे आप अलग-अलग तरीके से सोच पाओगे और उन मेथड्स को फिर आप आगे आने वाले क्वेश्चंस में अप्लाई कर पाओगे। तो चलो फिर आगे बढ़ के देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में ये शेप्ड बेस है। जरा एक बार आप लोग वीडियो को पॉज करके सोचिए, क्या कोई रिलेशन दिख रहा है इसमें? दिख रहा है सब, दिख रहा है सब। तो देखो फिर कैसे। अब देखो ये जो फिगर है वो इसका हमारा क्या हो गया है, इनर फिगर बन गया है। अच्छा, दूसरी चीज, ये थ्री साइड्स का ट्रायंगल है, तो जिसका आउटर फिगर बना है वो इससे एक साइड ज्यादा यानी फोर साइड का फिगर स्क्वायर बन गया है। अब ये फोर साइड का है तो पहली बात तो ये अंदर चला जाएगा इनर फिगर। आउटर फिगर क्या होगा, फोर से एक साइड ज्यादा यानी कि पेंटागन, यानी कि ये वाला। तो ऑप्शन is this. तो ये था हमारा एनालॉजी जिसमें कि आपको दो फिगर, दो टर्म्स, दो, अ, अल्फाबेट, इन किसी के बीच में भी एक रिलेशन आपको ढूंढना होता है, रिकॉग्नाइज करना होता है। Then after उसी रिलेशन से आपको दूसरे जो पेयर दिया होता है जिसमें एक मिसिंग फिगर या मिसिंग टर्म होता है उसे उस रिलेशन पे फिट करके फाइंड आउट करना होता है। समझ गए? तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, जिन्होंने ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो ऐप डाउनलोड करके और वहां पे लाइब्रेरी सेक्शन में जाके उसके रीजनिंग फोल्डर में चैम्प्स 2 के फोल्डर में फिर से जाके आपको एक वर्कशीट का ऑप्शन मिलेगा जहां पे वर्कशीट आपको मिल सकती है। वहां पे नोट्स भी होंगे, वहां पे वीडियो भी होंगे और वहां पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ में ये जो आपको, अ, जो क्लास में, अ, जो ये, अ, प्रेजेंटेशन थी ये आपको वहाँ पीडीएफ फॉर्म में मिलेगी और इन क्वेश्चंस को आप दोबारा से ट्राई कर सकते हैं और नोट्स भी उसी में ही होंगे। और, अ, अ, वर्कशीट को प्रैक्टिस करने के लिए जल्दी आपके पास में एक कोर्स आने वाला है, तो जब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.